Welcome guys, स्वागत है आप सभी का हमारे इस 100 डे पाइथन कोर्स में। अब तक हमने दो दिन का कोर्स अपना पूरा कर लिया है और अब हम आ गए हैं अपने डे थ्री के कोर्स में। आज के वीडियो में हमारा टारगेट ये होगा कि हम एक ऐसा प्रोग्राम बनाएं जिसमें अगर मैं कोई नंबर को डालूंगा एज ए इनपुट तो हमारा प्रोग्राम मुझे बता देगा कि ये जो हमने नंबर डाला हुआ है ये इवन है कि odd है। तो यार देखा जाए तो काफ़ी कमाल की चीज़ को हम लोग आज बनाने वाले हैं। फिलहाल अभी एक मिनट के लिए इसको बाजू में कर दो। उससे पहले मैं तुम लोग को पाइथन के एक फंक्शन से रूबरू कराना चाहता हूँ जिसका नाम है Modulo operation. तो ये जो Modulo operation है ये कैसे काम करेगा, चलो देखते हैं। सबसे पहले ये Modulo operation क्या होता है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आ जाऊंगा अपने कोड पे। अपने कोड पे आना बहुत ही आसान है। उसके लिए सिंपल आप अपने पाइथन की डायरेक्टरी को बनाइए और उसको ओपन विद कोड के साथ यहाँ पे ओपन कर लीजिए राइट क्लिक करके, और ये आराम से आपके सिस्टम के अंदर ओपन होके आ जाएगा। क्योंकि अब मेरा कोड यहाँ पे ओपन होके आ गया है तो मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाता हूँ किस तरीके से हम मॉडुलो को परफॉर्म कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसको बड़ा कर देता हूँ और बड़ा करने के बाद मैं अपने कोड को इम्प्टी कर देता हूँ। तो ये Modulo operation को हम कैसे करेंगे चलो देखते हैं। अपने कोड पे आने के बाद अगर मैं यहाँ लिख दूंगा सेवन Modulo टू, तो मैं यहाँ पे करना क्या चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए ये जो परसेंटेज का साइन है इसी को हम बोलते हैं मॉडुलो। आ, ये मॉडुलो का यूज़ करके मैं आ, किसी भी डिवीज़न में से रिमाइंडर को बाहर निकाल सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे सेवन को टू से डिवाइड करना चाहता हूँ और मैं Modulo operation का यूज़ करके डिवाइड कर रहा हूँ, सो मुझे यहाँ पे रिमाइंडर मिलना चाहिए। अब जैसे ही मैं अपने इस कोड को रन कर दूंगा मुझे यहाँ पे देखिए आउटपुट में रिमाइंडर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिला है। आ, इसका प्रॉब्लम ये है कि जब तक मैं यहाँ पे प्रिंट फंक्शन का यूज़ नहीं करूँगा जब तक मुझे यहाँ पे कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। आ, सो मैं सबसे पहले प्रिंट फंक्शन का यूज़ कर लूँगा और अब जैसे ही मैं अपने कोड को रन करूँगा मुझे यहाँ पे वन देखने को मिलेगा। अब ये वन क्या है, ये वन है रिमाइंडर। अगर आप लोग को नहीं पता है कि डिवीज़न ऑपरेशन किस तरीके से होता है तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि डिवीज़न ऑपरेशन किस तरीके से होता है। यहाँ पे मैं प्रिंट सेवन Modulo टू लिख रहा हूँ, इसका मतलब मैं यहाँ पे सेवन को टू से डिवाइड कर रहा हूँ। यहाँ पे जो मेरा सेवन है ये टू के फॉर्म में डिवाइड होगा, यानी कि फर्स्ट टाइम टू, फिर ये प्लस आएगा, फिर टू, फिर प्लस, फिर टू, तो ये हो गया टोटल छः। और क्योंकि यहाँ पे सात है तो यहाँ पे एक और प्लस आएगा और यहाँ पे आ जाएगा वन। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो सेवन है, हमारा जो भी नंबर होता है वो डिवाइड होता है और हमको जो आखिरी वाला नंबर होता है जो डिवाइड नहीं हो पाता है वो हमको एज अ रिमाइंडर देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे ही मैंने सेवन Modulo टू का यूज़ किया है, यहाँ पे मुझे वन जो रिमाइंडर जो डिवाइड नहीं हो रहा था वो मुझे एज अ आउटपुट देखने को मिल गया है। तो जैसे हमने यहाँ पे सात के साथ किया है, ऐसे आप बहुत से अलग अलग नंबर्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे सिक्स का यूज़ कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए सिक्स में क्या होगा, सिक्स में ये खत्म हो जाएगा और सिक्स को जैसे ही मैं रन करूंगा यहाँ पे वो पूरा का पूरा रन होके आ जाएगा और मुझे वहाँ पे जीरो देखने मिल जाएगा रिमाइंडर के तौर पे। ये कम, काफ़ी कमाल की चीज़ है। अगर मैं यहाँ पे छः के बदले यहाँ पे अगर मैं पंद्रह यूज़ कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए मुझे क्या देखने मिलेगा। और अब जैसे मैं पंद्रह को यहाँ पे रन करूँगा तो मुझे यहाँ पे वन देखने को मिल जाएगा। बिकॉज़ ये डिवाइड होगा प्लस टू, फिर प्लस टू, फिर यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू, फिर यहाँ पे आ जाएगा प्लस टू। हाँ, यहाँ पे सेवन टाइम टू आ जाएगा और एक आखिरी जो बचेगा रिमाइंडर वो मेरा वन हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो आखिरी वाला डिवाइड नहीं हो पाएगा वो ऐसे रिमाइंडर मुझे देखने को मिल जाएगा। तो मुझे आप लोगों को मॉडुलो बताना था और मॉडुलो का यूज़ करके हम लोग इस तरीके से रिमाइंडर्स को निकाल सकते हैं। अब फिर से आते हैं हम अपने उस प्रोग्राम पे जिसको आज हम बनाने वाले हैं। चूँकि हम लोग यहाँ पे बनाने वाले हैं एक ऐसा प्रोग्राम जो हमको बताएगा कि हमारा नंबर even है या odd है। सो उसके लिए हमें पता होना चाहिए कि even नंबर क्या होते हैं।
चुप! बिल्कुल चुप! हिम्मत कैसे हुई तेरी मुँह खोलने की?
even नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो दो से डिविजिबल होता है और जैसे ही हम उसको दो से डिवाइड करते हैं हमें रिमाइंडर के तौर पे ज़ीरो देखने को मिलता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं 54 को डिवाइड करता हूँ टू से तो मुझे रिमाइंडर के तौर पे ज़ीरो देखने को मिलेगा। तो यानी कि 54 जो है वो टोटली टू से डिविजिबल है, यानी कि ये even नंबर हो गया। बट अगर मैं यहाँ पे 54 के बदले 53 का यूज़ करता हूँ तो मुझे यहाँ पे ज़ीरो के बदले कोई और नंबर एज अ आउटपुट देखने को मिल सकता है। यहाँ पे मुझे एक एज अ आउटपुट देखने को मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे रिमाइंडर मेरा एक बच रहा है। So I will say that कि ये एक odd नंबर है। It means अब सारी बेसिक चीज़ें हमारी क्लियर हो जाने के बाद अब हम आते हैं अपने कोड पे और अपने प्रोग्राम को बनाना स्टार्ट करते हैं। सो, उसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़र से इनपुट ले लेना चाहता हूँ कि यूज़र कौन से नंबर को चेक करना चाहता है कि वो even है कि odd है। सो फॉर that मैं यहाँ पे लिख दूंगा which number did you like to check. मैं यहाँ पे एक नंबर नाम से वेरिएबल बनाता हूँ और उसके अंदर इसको स्टोर कर दूंगा। आपको पता है, मुझे पता है, जो भी वैल्यू हमको इनपुट से मिलता है दरअसल वो होता है स्ट्रिंग डेटा टाइप। हम उसमें कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। सो, मुझे अगर यहाँ पे नंबर के साथ कोई मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा होगा नहीं, मुझे एक्चुअली करना ही है क्योंकि मैं यहाँ पे मॉडलों का यूज़ करूँगा और मुझे रिमाइंडर चाहिए। सो, उसके लिए मैं सबसे पहले इसका डेटा टाइप स्ट्रिंग से इंटीजर में कन्वर्ट कर लेता हूँ। आपको पता है, मुझे पता है, स्ट्रिंग से इंटीजर में कन्वर्ट करना कितना ईजी है। उसके लिए सिंपल यहाँ पे इंटीजर डेटा टाइप को लिख दो और बस हो गया आपका डेटा टाइप इंटीजर। और मैं यहाँ पे if statement का यूज़ करके ये जो नंबर है, मैं इस नंबर को मॉडलों का यूज़ करके दो से डिवाइड करूंगा और मैं चाहूंगा कि जैसे ही ये डिवाइड हो इसकी वैल्यू मुझे ज़ीरो मिलनी चाहिए। अगर इसकी वैल्यू मुझे ज़ीरो मिलेगी तो मैं मान लूंगा कि जो भी नंबर दो से डिवाइड होने के बाद वैल्यू ज़ीरो देता है वो एक even नंबर हो जाएगा। सो मैं यहाँ पे सिंपल लगा दूंगा कोलन और कोलन के बाद मारूंगा इंटर एंड मैं यहाँ लिख दूंगा प्रिंट और this is a even number. आपने डाला हुआ नंबर even नंबर है। लेकिन यहाँ पे चांसेस ये भी हैं कि जब हमारा नंबर दो से डिवाइड नहीं होगा इट मीन्स वो दो से डिवाइड होने के बाद ज़ीरो के बदले कुछ और देगा, सो वो एक odd नंबर हो जाएगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं एल्स, और एल्स के बाद मैं सिंपल लगाऊंगा कोलन, और कोलन लगाने के बाद मैं यहाँ लिख दूंगा प्रिंट, आपने जो नंबर दिया है वो even नहीं है। अगर वो even नहीं है तो बस एक ही चीज़ बचती है, वो है odd. तो मैं यहाँ लिख दूंगा दिस इज़ odd नंबर। तो बस यार ये चार लाइन का कोड आपको लिखना है और जस्ट आपको सिंपल रन कर देना है। और रन करने के बाद आपको जो नंबर चेक करना है वो even है odd है, आपको सिंपल वहाँ पे लिख देना है। जैसे मुझे चेक करना है 41 even है कि odd है, सिंस मुझे पता है कि ये एक odd नंबर है तो मेरा ये प्रोग्राम, मेरे प्रोग्राम ने भी बता दिया कि ये एक odd नंबर है। तो even odd का प्रोग्राम बनाना इतना ईजी है, बस चार लाइन का कोड लिखना है और हो गया तैयार आपका प्रोग्राम। तो यार अब आप लोग भी तैयार हो जाइए अगले चैलेंजेस के लिए, और कमेंट सेक्शन में हमें ये बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लग रही है, और फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you for watching. जय हिंद।
Patience is waning, is this entertaining? Patience is waning, is this entertaining?